Hello friends, welcome to educational insight. दोस्तों, बेसिक शिक्षा विभाग द्वारा आंगनबाड़ी केंद्रों को स्ट्रेंथन करने के लिए, उन्हें सशक्त करने के लिए वहाँ पे विभागीय जो भी प्री प्राइमरी एजुकेशन के तहत राज्य परियोजना कार्यालय द्वारा निर्देश जारी किए जाते हैं, उनके अनुपालन के लिए एक एजुकेटर की नियुक्ति होने जा रही है। और एजुकेटर जो भी होगा वो हेड टीचर के अधीन कार्य करेगा। ख़ास तौर पे जो ग्रामीण अंचलों के बच्चे हैं, जिनकी उम्र तीन से छः वर्ष की होती है, वो बालवाड़ी या आंगनबाड़ी में प्रवेश लेते हैं। ऐसे बच्चों की जो शिक्षा दीक्षा होती है वो ऐसी ही माताएँ जो कि आंगनबाड़ी या बालवाड़ी केंद्र में आंगनबाड़ी सहायिका और आंगनबाड़ी संचालिका के हाथ में रहता है। लेकिन जैसे कि समग्र शिक्षा नाम आप सुन चुके होंगे, आप संज्ञानित होंगे, समग्र शिक्षा का जो दायरा है वो तीन वर्ष से अब शुरू हो रहा है। तो सरकार अंतर विभागीय समन्वय के तहत ये सुनिश्चित करना चाहती है कि जो भी बच्चे आंगनबाड़ी या बालवाड़ी सेंटर पे नामांकित हों, ऐसे बच्चों का भी बेसिक शिक्षा विभाग ध्यान देगा कि ऐसे बच्चों की शिक्षा दीक्षा सुचारू रूप से चलती रहे। अब बेसिक शिक्षा विभाग अंतर विभागीय समन्वय के तहत ऐसे एजुकेटर की नियुक्ति करेगा जो कि तीन से छः वर्ष के बच्चों की शिक्षा दीक्षा का पुख्ता इंतजाम रखेंगे। इस संबंध में दोस्तों पत्र निर्गत हो गया है। शैक्षिक सत्र 2023-24 में जिन प्राथमिक विद्यालयों में बच्चों की संख्या ज़्यादा होगी, केवल प्राथमिक विद्यालय में ही बच्चों की संख्या ज़्यादा होने से काम नहीं चलेगा। वहाँ पे जो भी प्रांगण में आंगनबाड़ी केंद्र संचालित हो रहा है वहाँ पर भी बच्चों की संख्या होनी चाहिए। इन दोनों की संख्याओं को जोड़ा जाएगा और जो कंसोलिडेटेड यानी समय की संख्या बनेगी उसी के आधार पर तय होगा कि वहाँ पे एजुकेटर की नियुक्ति होगी या नहीं। ऐसे एजुकेटर का नाम दिया है early child care E C C E educator. तो आइए दोस्तों देखते हैं पूरे के पूरे जो पत्र है कि इसका चयन कैसे किया जाएगा, इसमें क्या महत्वपूर्ण बातें होंगी, इसका कार्य क्या होगा, कितने माह के लिए नियुक्त किए जाएंगे, इनकी योग्यता क्या होगी। इससे पहले कि हम सारी बातें आपके सामने साझा करें, आप चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लें। बिना देर किए दोस्तों आते हैं, पूरी बातें आपसे करते हैं।
दोस्तों, देख पा रहे हैं आप, ये पत्र निर्गत हुआ है महानिदेशक स्कूल शिक्षा एवं राज्य परियोजना निदेशक कार्यालय, समग्र शिक्षा विद्या भवन निशातगंज लखनऊ से। प्री प्राइमरी इसका विंग है। ईसीसीई जैसे कि बात कर रहे थे 24 अगस्त 2024 को पत्र निर्गत हो रहा है। विषय है समग्र शिक्षा एवं पीएम श्री के अंतर्गत प्री प्राइमरी के आवर्तक मद में मानव संसाधन ईसीसीई एजुकेटर हेतु प्रोजेक्ट अप्रूवल बोर्ड शिक्षा मंत्रालय भारत सरकार द्वारा वर्ष 2024-25 में स्वीकृत धनराशि दस छः सौ चौरासी मानव संसाधन ईसीसीई एजुकेटर को लोकेटेड आंगनबाड़ी केंद्रों में उपलब्ध कराए जाने के संबंध में। दोस्तों, दस हज़ार छः सौ चौरासी लोगों की नियुक्ति मिलेगी। जो पैसा मिला है वो दस हज़ार छः सौ चौरासी एजुकेटर की नियुक्ति का है। उक्त के क्रम में प्रदेश के समस्त पचहत्तर जनपदों में दस हज़ार छः सौ चौरासी विद्यालयों के परिसर में अवस्थित आंगनबाड़ी केंद्रों हेतु प्रति केंद्र एक ईसीसीई एजुकेटर संविदा पर मानदेय रुपया दस हज़ार तीन सौ तेरह प्रतिमाह के आधार पर एक वर्ष हेतु रखा जाना है। उक्त पर चयन हेतु निम्नवत अर्हताएँ निर्धारित है। पद का नाम ईसीसीई एजुकेटर, पदों की संख्या दस हज़ार आठ सौ, सॉरी, दस हज़ार छः सौ चौरासी। नियुक्ति स्थान पचहत्तर जनपद अवस्थित को लोकेटेड आंगनबाड़ी केंद्र युक्त दस हज़ार छः सौ चौरासी विद्यालय। नियुक्ति का प्रकार संविदा आउटसोर्सिंग के माध्यम से संविदा अवधि ग्यारह माह, मानदेय दस हज़ार तीन सौ तेरह प्रति माह, जिसमें शामिल होगा पीएफ और ईएसआई सहित। शैक्षिक योग्यता है विधि द्वारा स्थापित एवं यूजीसी से मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक परीक्षा, गृह विज्ञान मुख्य विषय के साथ न्यूनतम पचास प्रतिशत अंकों के साथ उत्तीर्ण की हों। आरक्षित वर्ग को नियमानुसार न्यूनतम अंकों में पाँच प्रतिशत की छूट होगी। दोस्तों, मेन तो ये है कि होम साइंस आ, लिया हो, उसके उसमें पचास परसेंट होना ज़रूरी है। यद्यपि हाई स्कूल इंटर और ग्रेजुएशन का नंबर जुड़ेगा, ऐसी स्थिति में ये पूरी की पूरी जो जॉब है वो अंकों के प्रतिशत के आधार पर तय होगी। या नर्सरी अध्यापक शिक्षा यानी N T T C T nursery D P S C का कम से कम दो वर्ष की अवधि का डिप्लोमा अथवा समकक्ष योग्यता जो कि राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद से मान्यता प्राप्त हो। आवेदनकर्ता की अधिकतम आयु एक जुलाई 2024 से को 40 वर्ष से अधिक ना हो, तो 40 वर्ष से ज़्यादा उम्र नहीं होनी चाहिए और 1 जुलाई 2024 को उसकी उम्र 40 वर्ष से कम होनी चाहिए। ईसीसीई एजुकेटर का कार्य एवं दायित्व दोस्तों क्या होगा? आयु वर्ग तीन से छः वर्ष के बच्चों को औपचारिक शिक्षा हेतु तैयार करना, आयु वर्ग तीन से छः वर्ष के बच्चों के भौतिक, मानसिक, सामाजिक, संवेगात्मक एवं अकादमिक विकास हेतु वातावरण सृजन एवं आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री को उक्त की संप्राप्ति में सहयोग प्रदान करना, आयु वर्ग पाँच से छः वर्ष के बच्चों पर विशेष ध्यान देते हुए निपुण भारत मिशन के अंतर्गत निर्धारित अधिगम स्तर की संप्राप्ति को सुनिश्चित करना। बच्चों के संज्ञानात्मक विकास हेतु रंग, आकार, ध्वनि, वस्तु, वातावरण यथा पेड़ पौधे, पक्षी, जानवरों आदि से संबंधित गतिविधियों का प्रयोग करना। आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री को बच्चों के साथ अन्य क्रियाकलापों यथा खेल, नाटक, पिकनिक, क्षेत्र भ्रमण, संगीत, हाथ के कार्य आदि हेतु कार्य योजना बनाते हुए कार्य करना। अभिभावकों के साथ मुख्यतः माताओं के साथ बैठक करते हुए बच्चों की प्रगति से लगातार अवगत कराना। इसके साथ ही घर में बच्चों को सीखने का वातावरण उपलब्ध कराने हेतु माताओं का अभिमुखीकरण करना। बच्चों के पृष्ठभूमि विकास आदि के इंडिकेटर्स से संबंधित चाइल्ड प्रोफ़ाइल तैयार करना, उसके माध्यम से बच्चों के विकास के लक्ष्यों को प्राप्त करना। आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री के साथ मिलकर आयु वर्ग तीन से छः वर्ष के बच्चों हेतु गुणवत्तापरक सीखने का वातावरण बनाना एवं गतिविधियों को सीखने को मुख्य आधार बनाकर कार्य करना। शिक्षा विभाग द्वारा आयोजित विभिन्न बैठकों, प्रशिक्षण आदि में समय समय पर प्रतिभाग करना। ईसीसी एजुकेटर विद्यालय के प्रधाना अध्यापक के नियंत्रणाधीन एवं उनके मार्गदर्शन में कार्य करेंगे। प्रधानाध्यापक का यह दायित्व होगा कि संबंधित कर्मी को ईसीसीई से संबंधित कार्यों में लगाया जाए। फलस्वरूप आंगनबाड़ी केंद्रों में नामांकित बच्चों के साथ उपरोक्तानुसार दिए गए कार्यों को करना संबंधित कर्मी द्वारा अनिवार्यता से किया जाएगा, जिसका अनुसरण प्रधानाध्यापक द्वारा किया जाएगा। तो दोस्तों, ये जो योजना है, इसका जो संचालन होगा, उसका जो मॉनिटरिंग बॉडी होगा, संबंधित विद्यालय का हेडमास्टर होगा। संबंधित कर्मी की कार्यावधि विद्यालय समय सारणी के अनुसार निर्धारित की जाएगी। सामान्य निर्देश ये है कि जनपद स्तर पर जिलाधिकारी की अध्यक्षता में एक कमेटी गठित होगी, जो इनकी नियुक्ति के लिए जिम्मेवार होगी। जिलाधिकारी अध्यक्ष होंगे, डाइट के प्राचार्य सर सदस्य होंगे, जिला कार्यक्रम अधिकारी, डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम ऑफिसर सदस्य रहेंगे, जिला सेवा अधिकारी भी सदस्य रहेंगे, वित्त एवं लेखाधिकारी बेसिक शिक्षा सदस्य रहेंगे, जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी महोदय सदस्य सचिव रहेंगे। ये पूरी की पूरी कमेटी रहेगी और ये कमेटी कैसे नियुक्ति करेगी? ये कमेटी सेवा प्रदाता एजेंसी का पहले चयन करेगी। उसमें एक मॉडल बिड का नमूना भी बहुत जल्दी आने वाला है, शीघ्र पृथक से प्रेषित किया जाएगा। सेवा प्रदाता एजेंसी के चयन के पश्चात एजेंसी द्वारा संविदा के आधार पर आउटसोर्सिंग के माध्यम से ईसीसीई एजुकेट कर्मियों का शासनादेश में प्रदत्त व्यवस्था के अनुसार चयन किया जाएगा। उक्त सभी चयन किसी स्वीकृत पद के सापेक्ष नहीं किए जाएँगे। चयनित कार्मिक केवल कार्य की आवश्यकता अनुसार अधिकतम ग्यारह माह तक के लिए रखे जाएँगे।
अब यहाँ पे बात हो रही है चयन प्रक्रिया एवं दक्षता प्रमाणीकरण। जनपद स्तर पर जिलाधिकारी की अध्यक्षता में गठित समिति को सहयोग प्रदान करने हेतु निम्नांकित उप समिति को जिलाधिकारी के अनुमोदन से गठित किया जाएगा। जिलाधिकारी द्वारा नामित मुख्य विकास अधिकारी, अपर जिलाधिकारी। तो दोस्तों, जो उप समिति बनेगी उसमें जिलाधिकारी सीडीओ साहब को या एडीएम साहब को अध्यक्ष बनाएँगे, डाइट के प्राचार्य महोदय को सदस्य बनाएँगे, जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी महोदय को सदस्य सचिव बनाएँगे, जिला कार्यक्रम अधिकारी संबंधित जनपद को सदस्य और जिला अधिकारी द्वारा नामित अन्य दो सदस्य भी रहेंगे। उक्त समिति द्वारा सर्वप्रथम राज्य परियोजना कार्यालय द्वारा उपलब्ध कराई गई जनपदवार संख्या के अनुसार को लोकेटेड आंगनबाड़ी वाले परिषदीय प्राथमिक या कंपोजिट विद्यालयों का चयन जनपद स्तर से निम्नांकित बिंदुओं के अनुसार किया जाए। ऐसे विद्यालयों का चयन किया जाएगा जहां you dash दो हज़ार तेईस चौबीस के अनुसार विद्यालय की छात्र संख्या एवं को लोकेटेड आंगनबाड़ी केंद्र के बच्चों की संख्या का कुल योग सर्वाधिक हो। पीएम श्री विद्यालयों को अनिवार्यता चयनित किया जाएगा। चयन के समय विद्यालयों में उपलब्ध भौतिक संसाधन यथा अतिरिक्त कक्षा कक्ष, आउटडोर प्ले मटेरियल हेतु पर्याप्त स्थान एवं बेहतर परिसर को भी ध्यान में रखा जाएगा। यथासंभव प्रत्येक विकास खंडों में से समान संख्या में विद्यालयों को चयनित करने का प्रयास किया जाएगा। सेवा प्रदाता द्वारा उपलब्ध कराई गई अभ्यर्थियों की सूची मेरिट के आधार पर उक्त समिति द्वारा तैयार की जाएगी। मेरिट सूची हाई स्कूल, इंटर, स्नातक ऑब्लिक एनटीटी एवं संबंधित डिप्लोमा शैक्षिक योग्यता हेतु निर्धारित अर्हता आधार के प्राप्तांकों को के प्रतिशत के योग के औसत के आधार पर प्रत्येक जनपद मेरिट सूची अवरोही क्रम में तैयार करेगा। यदि दो या दो से अधिक अभ्यर्थियों की परीक्षाओं में प्राप्तांकों के योग का औसत समान होने की स्थिति में अधिक आयु वाले अभ्यर्थी को वरीयता दी जाएगी। यदि आयु में भी समानता होगी तो ऐसी दशा में अंग्रेजी वर्णमाला के क्रम में वरीयता प्रदान की जाएगी। प्रत्येक परीक्षा के प्रतिशत को दशमलव के दो अंकों में पूर्णांकित राउंड ऑफ किया जाएगा। उक्त समिति द्वारा सेवा प्रदाता द्वारा उपलब्ध कराई गई अभ्यर्थियों की सूची में अंकित अभ्यर्थियों की शैक्षिक योग्यता संबंधी प्रमाण पत्रों का मूल अभिलेखों से मिलान करते हुए सत्यापन किया जाएगा। सत्यापन के पश्चात विसंगति की स्थिति में बिंदु संख्या तीन में दी गई मेरिट सूची में यथावश्यक संशोधन किया जाएगा। विद्यालय चयन हेतु काउंसलिंग इस प्रकार तैयार मेरिट लिस्ट में क्रम संख्या एक पर अंकित अभ्यर्थी के सम्मुख जनपद के उन सभी चयनित विद्यालयों की सूची जिनमें तैनाती की जानी है चयन हेतु प्रस्तुत किया जाएगा। संबंधित अभ्यर्थी द्वारा विद्यालय चयन करने के पश्चात वह विद्यालय सूची में लाक करते हुए अगले अभ्यर्थी के सम्मुख अवशेष विद्यालय की सूची प्रस्तुत कर विद्यालय का चयन किया जाएगा। उक्त काउंसलिंग का कार्य भी उपरोक्तानुसार बिंदु संख्या एक में गठित समिति द्वारा किया जाएगा। उक्तानुसार चयनित अभ्यर्थियों को ऑफर लेटर मूल समिति के अध्यक्ष जिलाधिकारी संबंधित जनपद से अनुमोदन प्राप्त करते हुए सदस्य सचिव जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी की उपस्थिति में उसी दिन सेवा प्रदाता एजेंसी द्वारा प्रदान किया जाएगा। चयन प्रक्रिया विभाग द्वारा निर्धारित किए जाने के संबंध में सेवा प्रदाता संस्था द्वारा सहमति प्रदान की जाएगी।
उक्तानुसार चयन संबंधी किसी भी प्रकार की विसंगति या शिकायत संबंधी प्रत्यावेदन पर विचार एवं निर्णय हेतु जिला अधिकारी के सम्मुख जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी के माध्यम से प्रस्तुत किया जाएगा एवं जिला अधिकारी द्वारा उक्त प्रत्यावेदन का निस्तारण कराया जाएगा। यह भी उल्लेखनीय एक शासनादेश दिनांक 26 जुलाई 2024 के अनुसार उपर्युक्त चयन सूची किसी भी पद के सापेक्ष नहीं किए जाएँगे। चयनोपरांत तैनात किए गए जाने वाले अभ्यर्थियों की सूचना राज्य परियोजना कार्यालय को उपलब्ध कराए जाने के उपरांत अभ्यर्थियों के मानदेय के भुगतान हेतु धनराशि की व्यय सीमा निर्धारित की जाएगी। और दोस्तों, ये सारी की सारी जो कवायद है, सारी की सारी प्रक्रिया 30 सितंबर 2024 तक पूर्ण करना सुनिश्चित करें। ये लेटर है महानिदेशक स्कूल शिक्षा का। इससे पहले ये letter doctor M K Shanmuga Sundaram प्रमुख सचिव उत्तर प्रदेश शासन से महानिदेशक महोदय को भेजा गया था। ये शासन से विभाग ने रिक्ति निकाला है और वो हूबहू जैसे कि हमने आपको बताया कि दस हज़ार तीन सौ तेरह रुपये ग्यारह माह के लिए दिए जाएँगे और दस हज़ार छः सौ चौरासी पद है। पूरी की पूरी बातें आपके सामने साझा की गई है और इसमें जो महत्वपूर्ण बातें हैं, जैसे आगरा में एक सौ छियालीस एजुकेटर्स की नियुक्ति होनी है। इसमें पीएम श्री के तहत पंद्रह विकास खंडों में चूँकि यहाँ चल रहा है, पंद्रह और एजुकेटर नियुक्त होंगे तो एक सौ इकसठ कुल होने हैं। प्रतापगढ़ आपको लेके चलते हैं। जनपद प्रतापगढ़ में 202 एजुकेटर की नियुक्ति होनी है 202 स्कूलों में और 17 विकास खंडों में पीएम श्री स्कूल हैं तो 219 कुल एजुकेटर प्रतापगढ़ में। ऐसे ही दोस्तों कुल दस हज़ार छः सौ चौरासी एजुकेटर की नियुक्ति उत्तर प्रदेश के पचहत्तर जनपदों में होनी है। आज के लिए इतना ही। वीडियो इन्फॉर्मेशन लेटेस्ट अपडेट आपको कैसा लगा? अच्छा लगा हो तो लाइक करें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ज़रूर शेयर करें, क्योंकि इस नौकरी से बहुतों को फ़ायदा हो सकता है। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.